हेलो नमस्ते जी, राधे राधे सभी को, कैसे हैं सब। ये तीज से अगले वाला दिन है एक अगस्त। मैं सुबह नहा धो के मंडे है पूजा कर रही हूँ, इसके बाद मंदिर जाऊँगी और मंदिर से आने के बाद देखती हूँ बहुत सारे काम हैं आज, कपड़े धोने हैं बहुत सारे, साहब आए हुए हैं। और मैं अन्य आके बस चेंज ही किया था तो किन्नर आ गए थे तो उन्होंने आवाज़ लगाई और ये बस फिर मैं उनको पैसे दे रही थी और दुआ ले रही थी। जब भी ये आते हैं ना तो आवाज़ लगा लेते हैं, मैं दस बीस रुपये दे देती हूँ तो ना वो थोड़ी सी दुआ दे के चले जाते हैं, खाली नहीं जाने देती कभी आवाज़ लगाते हैं तो। ऐसे बधाई लेने तो ये हमारे साइड में जो न्यू घर बना है ना उनकी बधाई लेने आए थे। और आजकल ये बच्चे होने की, शादी होने की, घर बनने की, सब चीज़ों की बधाई लेने लगे हैं। तो सब इन्हें देख रहे थे बाहर खड़े होकर, लेकिन बाकी सब तो इनके घर ही चले गए थे, मैं नहीं गई थी क्योंकि मुझे बहुत सारे कपड़े वगैरह धोने हैं। तो मैं अब बस इसके बाद ऊपर ही आ गई हूँ और मैंने मशीन लगा रखी है सुबह से। अभी टाइम हो रहा है साढ़े आठ, पौने नौ का टाइम हो रहा है। तो मैंने जल्दी मशीन लगा दी थी क्योंकि कपड़े काफ़ी गंदे भी थे और एक बार के तो धुल गए हैं, वर्दी तो धुल गई है जो लाइट कलर के थे वर्दी थे। वैसे इनमें कोई भी कपड़ा ऐसा नहीं जिसका कलर निकल रहा है, अगर डार्क है या लाइट है। तो मैंने लास्ट वाली वॉश में दो ही वॉश धुली हैं क्योंकि बाकी तो और कपड़े थे नहीं, इन्हीं के थे जो ये लेके आए थे। तो बस मैं इन्हीं के कपड़े धो रही हूँ और मैं इन्हें थोड़ा सा ऊपर नीचे देख भी रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा मुझे कागज़ सा दिखाई दे रहा था, तो सोच रही थी कभी किसी जेब में कुछ रह तो नहीं गया। और मेरी बहुत गंदी आदत है, मैं जेब ना बहुत कम चेक करती हूँ, मैं इनसे ही कह देती हूँ कि आप अपनी खाली करके दिया करो कपड़े। तो वैसे तो ये खाली करके लाते हैं पर कई बार हो सक हो जाता है ना कुछ रखा रह जाता है कोई कागज़ वगैरह, लेकिन अभी कुछ नहीं था, कोई टिकट वगैरह शायद रहा होगा जिसके थोड़ा सा वाइट वाइट सा दिख रहा था मेरे को। और अब मशीन चल ही रही है, बाल्टी में अंदर रख देती हूँ बाथरूम में, यही ऊपर वाले में। और मैं साबुन और ब्रुश भी लेके आई हूँ नीचे से क्योंकि ना वर्दियाँ थोड़ी सी गर्मी में ना कूलर से गंदी हो जाती हैं ज़्यादा, मशीन से पूरी साफ़ नहीं हो पाती। तो मैं इन पे सब पे थोड़ा सा इनके कॉलर पे, बाजू पे और पैंट की जेब वगैरह पे ब्रुश भी लगा दूँगी, जीन्स वगैरह पे भी, क्योंकि मंथ में आते हैं अभी तो कपड़े थोड़े ज़्यादा ही गंदे हो जाते हैं। और इन्हें ना बाहर की प्रेस वगैरह करे हुए कपड़े पसंद नहीं आते, तो छः सात जोड़ी वर्दी कर रखी हैं, सारियों को धुलवा उलवा के ले जाते हैं, सब प्रेस करवा के इतने आते हैं गंदी हो जाती है फिर ले आते हैं। क्योंकि बाहर के धुलने पता नहीं कैसे पानी में धोते हैं कैसे करते हैं, मुझे भी ज़्यादा अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो कहीं भी धो देते हैं कपड़ों को, और हम धोते हैं तो हमें पता रहता है कि भाई हमने साफ धोए हैं एकदम।
तो बस मैं कपड़े ही धो रही हूँ अभी इनके। मेन काम तो यही है आज मुझे कपड़े धोना, फिर इनको प्रेस करना। और बस यहाँ के बाद फिर मैं ऊपर कैमरा ही ले जाना भूल गई जब मैंने ये सुखाए या बाकी सब काम किया। बहुत ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड भी मैं नहीं कर पाई हूँ आज, लेकिन जितना भी किया था मैं चलो ब्लॉग तो डालना ही है। तो आज ये ब्लॉग ना दो दिन का मिलके होगा, एक अगस्त और दो अगस्त में जो जो होगा उसका ये ब्लॉग है। और दो ही अगस्त में मैं इसको कंप्लीट कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ना उस दिन टाइम नहीं मिला, फिर बाद में थोड़ा सा बिजी हो गई थी। क्योंकि जब आपको पता है आया आदमी आया काम और गया आदमी गया काम, वो वाली स्थिति हो जाती है। जब अब बाहर था जब भी काम थोड़ा ज़्यादा था, अब एक दिन के लिए आए हैं तो थोड़ा सा काम अब भी हो ही जाता है। और देखो जी आदमी बने रहो, ये सब तो चलता ही रहता है। और कैसी बनी है आपकी तीज, आप बताइए मुझे कमेंट करके। और देखो कपड़े सूख गए थे, अब मैं इनको उतार के ले आई हूँ। और आज भगवान ने काफ़ी साथ दिया, सारे कपड़े सुखा दिए हैं। ये मतलब बारिश नहीं आई, वरना डर लग रहा था कभी बारिश आए सूखे ना तो कैसे करूँगी। अब मैं सारों को इन्हें छांट के अलग अलग कर देती हूँ, प्रेस के अलग और तय बनाने वाले अलग कर दूँगी। और जो थोड़े से पहले पड़े थे एक दिन पहले, वो भी मैंने सब अलग कर दिए हैं, मतलब यहीं डाल लिए हैं, उनको भी प्रेस और उनकी भी तय वगैरह करके रख दूँगी, क्योंकि कल तीज की वजह से ज़्यादा टाइम नहीं मिला था मेरे को करने का। और ये मैं जितने भी सब कपड़े हैं सब ऐसे ही छांट रही हूँ। और ये तय करते करते ही अभी ना पायल और उसके पापा बाहर गए हुए हैं, तो तब तक वो आते हैं, तब तक मैं सारे कपड़े प्रेस कोशिश कर रही हूँ कि तय बना लूँ और प्रेस करना शुरू कर दूँ। वैसे तो मेरा सारा काम निमट गया, कोई ऐसा काम है नहीं। और जब मैंने कपड़े धोए जब भी मैंने टी शर्ट पहन ली थी, क्योंकि ना इसकी बाजू सूट की पोनी है, फिर गिल्ला हो जाता है, तो इसलिए मैंने टी शर्ट डाल ली थी। अब काम निमट गया था तो देखो ये भी आगे हैं। और पायल मुझसे बता रही थी कहाँ जहाँ जहाँ इसके डैडी और ये गए थे, क्या क्या हुआ था। हम पायल के साथ थोड़ा सा हंस रहे थे। और देखो अभी ना ये भी आ गया गुड्डन का बेटा अथर्व। और इसने मुझे इसके बाद कुछ काम नहीं करने दिया, बस ये मस्ती करता रहा है। मेरे कपड़ों पे प्रेस वगैरह कुछ नहीं हुई, आज मेरा सारा काम बस यहीं रुक गया।
दोबारा। हाँ ये अद्दू प्रेस कर रहा है।
और देखो कितनी लड़ाई कर रहा है मेरे साथ।
माता रानी ना बहुत लेट कर दिया। दस बजे उठाना है।
हाँ।
कौन सी गाड़ी से आ रहे हो? उसी से आता हूँ।
अच्छा।
एक का बेचारे का लेखपाल का पेपर था किसान इंटर कॉलेज में। पौने दस।
तो वहीं खड़ी रही गाड़ी। बरेली आने के बाद एक घंटा तो वहाँ लेट चढ़ आधा घंटा धीरे धीरे बीच में लेट चढ़ते गए।
और ये अपने नाना के साथ भी अब की बार पहली बार इतना खेला इनके साथ ही, वरना इनसे थोड़ा डरता था। और अब की बार तो इनके साथ खूब लेट लेट के ऐसा अच्छे से खेल रहा था ना। कम से कम ढाई तीन घंटे रात शाम तक देखो इनके साथ खेल रहा। अब शाम के छः बज रहे हैं, मैं पूजा कर रही थी अपनी और ये इनके साथ ही खेल रहा था।
बाल बड़ा बाल।
और ये अभी तक एक अगस्त का व्लॉग था, अब यहाँ से हो जाता है दूसरे दिन का। तो अब मैं दोपहर के खाने में बना रही हूँ, ये सलाद है स्वीट कॉर्न की, टमाटर प्याज काट लिए हैं और ये उबाल लिया है स्वीट कॉर्न, ये इसमें डाल दूँगी नमक मिर्च नींबू डाल दिया है, मिक्स करके सलाद रेडी हो जाती है। और इन्हें बहुत पसंद है ये वाली सलाद, अधिकतर बनती है जब ये आते हैं। और मैं खाने में बना रही हूँ कढ़ाई पनीर। तो ये प्याज, शिमला मिर्च और पनीर काट के रख लिए हैं, अदरक प्याज भी पीस के रख लिए हैं, टमाटर भी पीस के रख लिए हैं, ये हैं। और मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और तो इसमें मैं ऑयल डाल के अब आपको बताती हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है। तो ऑयल गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी कुछ खड़े मसाले। तेज़ पत्ता है, एक बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, चार पांच लौंग, चार पांच काली मिर्च, ये मैंने इसमें डाला है। एक चम्मच डाल दूँगी जीरा और आधा चम्मच मतलब थोड़ा सा डाल दूँगी हींग। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, मतलब भुन सी जाएंगे, तब उसके बाद मैं इसमें डालूँगी अदरक। अदरक को थोड़ा सा भूनने के बाद कुछ सेकंड अब मैं इसमें डाल दूँगी पिसी हुई प्याज। और हरी मिर्च मैंने टमाटर के साथ ही पीस ली हैं, इसलिए वो मैंने अलग से नहीं डाली हैं। काली मिर्च मैंने इसमें डाल दी है खड़े मसालों में। और ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। ये काफ़ी ब्राउन हो गई है प्याज। अब मैं इसमें जो मैंने टमाटर का पेस्ट तैयार किया वो डाल दूँगी। हल्का सा इसको धो के भी इसमें ही डाल दूँगी ताकि मसाले जले ना और अच्छे से ये पक जाएं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको मैं ढक दूँगी। ढकने से क्या है, मसाले ये टमाटर जल्दी पक जाते हैं और मसाले भी अपनी खुशबू छोड़ देते हैं अच्छे से। तो ये अच्छे से टमाटर पक गए हैं। इसके बाद इसमें मैं डाल देती हूँ मसाले। ये मैंने लाल मिर्च डाल दी है इसमें, हल्दी डाल दी है। ये मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ देगी मिर्च, कलर अच्छा आएगा। और ये दो चम्मच डाला है मैंने किचन किंग मसाला। और नमक डाल देंगे अब इसमें। सवा दो चम्मच मैंने नमक डाला है, छोटी चम्मच है, आप अपने अनुसार डाल सकते हैं नमक। अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें मैंने कोई और मसाला नहीं डाला है, ना गरम मसाला डाला है, ना ही सूखा धनिया डाला है, बस किचन किंग डाला है दो चम्मच। इसे भी हम ढक के तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। और पकाने का समय आपकी गैस के ऊपर निर्भर करता है कि आपने तेज़ गैस रख रखी है या मंदी। देखो मसाला कितना अच्छा से तैयार हो गया है भुन के।
अब हम इसमें ना जो हमने शिमला मिर्च और प्याज काट के रख रखे हैं ना तो उनको डाल देंगे, क्योंकि मसाला अच्छे से भुन गया है। शिमला मिर्च प्याज भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें भी हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। और इसमें जो इस तरह के खाने होते हैं, गैस बहुत ज़्यादा मंदी करके नहीं बनाना होता, नहीं तो सब्ज़ी ना ज़्यादा पानी छोड़ देती है। तो आप इसे इस तरह मिक्स करते रहें बीच बीच में और तेज़ आंच पे ही ढक के एक एक मिनट के अंतराल पर देखते रहें। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और ढक दिया है एक मिनट के लिए। थोड़ी देर बाद फिर इसे खोल के हम चेक कर लेंगे। तो आप देख देख सकते हैं कि भाप में ही अच्छे से थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं और बहुत ज़्यादा हमें इन्हें नहीं गलाना है, थोड़ी क्रंची सी ही रहती हैं प्याज और शिमला मिर्च, तभी अच्छी लगती है पनीर की सब्ज़ी में। मैं कढ़ाई पनीर हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ और आपको सही बताऊँ तो मुझे अब अपने हाथ का कढ़ाई पनीर खा के ना मुझे restaurant का भी अच्छा नहीं लगता। देखो शिमला मिर्च और प्याज अच्छे से पक गई हैं, बस हमें इतना ही न पकाना है। तो अच्छे से मिक्स करके हम इसमें अब पनीर मिक्स कर देंगे। जो हमने पनीर आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, मैंने ज़्यादा बड़े पीस नहीं काटे हैं क्योंकि एक टुकड़े में एक पीस आ जाएगा तो आदमी आराम से खा पाता है, तोड़ने का झंझट भी नहीं है। और बहुत बड़े बड़े पीस डाल देते हैं तो वो अंदर से ना फीका फीका निकलता है पनीर, फिर उसमें टेस्ट नहीं आ पाता उतना। तो मैंने ये छोटे छोटे टुकड़ों में इसको काटा था, मिक्स करके इसको भी ढक देंगे। थोड़ी देर बाद चेक करेंगे, दो मिनट बाद देख रहे हैं आप कितना हल्का सा पानी सा भी निकल गया। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी क्रश करके, और ये दो चम्मच मैंने इसमें मलाई डाल दी है ताज़े, जो दूध पर से उतार के फेंट के अच्छे से डाल दी है। और अगर आपके पास क्रीम है अमूल की, आप वो भी डाल सकते हैं। क्रीम भी सेम ही काम करती है और ये मलाई भी। ये मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। सब्ज़ी ऑलमोस्ट तैयार है, बस हम इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे। अब भी फिर इसको हम कवर करके दो मिनट के लिए बस ढक देंगे और हमारी सब्ज़ी बन के एकदम तैयार है। आप टेक्सचर देख सकते हैं सब्ज़ी का कितना बढ़िया हो गया है। restaurant में तो बिल्कुल मिल ही नहीं सकती ऐसी सब्ज़ी, इतनी हेल्दी, मतलब ना एक्स्ट्रा मसाले ना एक्स्ट्रा तेल, बिल्कुल बहुत लाजवाब सब्ज़ी बन के तैयार हुई। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया कलर आ रहा है, मुंह में पानी आ रहा है देखते ही। तो किस किस ने ऐसी सब्ज़ी बनाई है या कौन कौन अपने घर में इस तरह की सब्ज़ी बनाता है, मतलब इस इस मेथड से कढ़ाई पनीर बनाता है, तो मुझे प्लीज़ बताएं और अगर कुछ कमी हो तो वो भी बताएं। और खुशबू तो लाजवाब आ रही थी इसमें से, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आ जाइए खा लीजिए आप भी, पराठे बना रही हूँ अब।
एक सब्ज़ी बना के मैंने एक तरफ रख दी है। अब मैं खाना तो खा लिया था, लेकिन अब मैं इनके लिए बना रही हूँ ले जाने के लिए खाना पैक करने के लिए। तो मैं परा ये पराठे ही लेके जाते हैं, पूरियाँ ये कम खाते हैं, तो मैं अब इनके लिए पराठे बना के और तैयार कर दूँगी। और आदमी खाने को तो बाहर भी खा सकते हैं कि भाई जा रहे हैं कहीं भी कुछ भी खा लेंगे, लेकिन अपने घर से पैक करके ले जाने में और जो मतलब खाने वाले को भी अच्छा लगेगा और देने वाले को भी अच्छा लगता है कि भाई हमने उनको वहाँ खाना बना के दिया है। और बाहर का खाना कम से कम खाना चाहिए, बचना चाहिए। भाई हमारे घर में हम बहुत कम, साल में एक या दो बार बाहर खाना खाना जाते हैं। और हालांकि ऐसा नहीं है कि भाई अफोर्ड नहीं कर सकते, प्रभु की दया से सब कुछ है, जा भी सकते हैं, लेकिन कम ही पसंद करते हैं। कोई ओकेजन होता है तो ही जाते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई महीने में एक बार या दो बार ज़रूरी जाना है, ऐसा कुछ नहीं है। जब कुछ अच्छा खाना होता है अपने घर पे बना लेते हैं, और जितने में वहाँ पे खा के आते हैं ना उतने दिन में आप चार बार बना सकते हो अपने घर में। ये मैं तिकोने पराठे बना रही हूँ, ये मुझे बहुत ईजी लगते हैं बनाने। वैसे बना तो सभी तरह के लेती हूँ, लेकिन तिकोने बहुत ईजी लगते हैं और बनते भी अच्छे हैं।
और ले जाने से थोड़ी देर पहले बना के रख देती हूँ, जिससे ठंडे हो जाते हैं। ज़्यादा गरम गरम पैक करते हैं ना तो फिर वो मॉइस्चर सा आ जाता है रोटियों में, क्योंकि लंच बॉक्स तो लेके नहीं जाते हैं। अब बस पराठे बनाने के बाद थोड़ी देर बातें बातें की और फिर अब चाय पी रहे हैं सब, क्योंकि अब इनके जाने का टाइम हो गया है, ये तैयार हो गए हैं। और देखो बैग भी रखा है, बिल्कुल खाना वाना सब पैक करके मैंने रख दिया है। तो हम तीनों बैठ के सब चाय पी रहे थे और बस बातें कर रहे थे थोड़ी थोड़ी। दो दिन कैसे निकल गए पता ही नहीं चला। और अभी अब आ रखा था तो अभी पिछले आठ दिन से तो इतना अच्छा घर का माहौल हो रहा था, अब हो जाएंगे दोनों <laughs> अकेले। पर भाई जीवन है, इसमें तो ये चलता ही रहता है। इन्हें जॉब करनी है, बेटे को पढ़ना है, तो अकेले तो रहना ही पड़ेगा। एक टाइम ऐसा भी आएगा कि बिल्कुल अकेले भी रहेंगे, तो ये तो जीवन है, ऐसा ही चलता रहेगा, कोई बात नहीं। और हमारी चाय अभी ख़त्म नहीं है, ये बिल्कुल ओके तैयार खड़े हैं जाने के लिए। और अभी बस बातें ही कर रहे थे, अब बस निकलने के तैयार हैं, क्योंकि ट्रेन होती है इनकी भी दिल्ली से, इन्हें भी पूरी रात का सफ़र करना होता है जाने के लिए, क्योंकि काफ़ी दूर पोस्टिंग है इनकी भी अब। और अब तो मंथ में एक ही बार आना होता है। अभी भी इत्तेफाक से आ गए थे एक दिन के, के लिए, वरना तो आने का विचार तो अभी था नहीं। पर कहते नहीं, जहाँ जहाँ का अन्न और पानी इंसान के <laughs> किस्मत में होता है ना, वहाँ वहाँ से जाना ही पड़ता है। तो इन दो दिनों में इनके खाना था इनकी किस्मत में यहाँ का, घर का तो घर आ गए, अब वापस जा रहे हैं। अब देखो कब चक्कर लगेगा। और आपको मेरे ब्लॉग कैसे लग रहे हैं, अगर पसंद आ रहे हैं तो like share comment किया करें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे और बाय बाय।